हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही मस्त anime explain करने जा रहा हूँ, जिसका नाम है A will eternal. क्योंकि ये मेरे चैनल की पहली anime है, इसलिए मैंने 10-15 anime देखकर एक सिलेक्ट की है, जिसकी स्टोरी बहुत ही बिंदास और मस्त है। So now let's start. Story की शुरुआत में राइटर हमें एक हेवनली रिवर के बारे में बताता है, जिस रिवर से जुड़कर इस दुनिया की स्पिरिचुअल पावर चलती है और इसी के थ्रू सारे कल्टीवेटर सेक्ट्स अपने डिसाइपल को कल्टीवेट कराते हैं और साथ ही ब्लड रिफाइनिंग, स्पिरिचुअल एनर्जी और सोल पिल को सेक्ट यूज करते हुए सारे सेक्ट में टॉप पर पहुंचना चाहते हैं और इमोर्टलिटी को हासिल करने के लिए जितने भी सेक्ट होते हैं सारे आपस में लड़ते हैं ताकि वो अमर हो सके। और यहीं से हमारी स्टोरी की शुरुआत होती है, जहां बहुत ढेर सारे पहाड़ों के बीच में एक हट को दिखाते हैं, जिसके नीचे दो लोग बैठे हुए बात कर रहे होते हैं। वहाँ पर एक लड़की कहती है, एल्डर ब्रदर आप कुछ दिनों से बहुत सुस्त हैं। लड़की की बात सुनने के बाद में एल्डर ब्रदर कहते हैं, हाँ ऐसा हो सकता है। फिर हमें उस लेडी के बारे में बताया जाता है, ये पर्पल कॉल्ड्रॉन माउंटेन की चीफ होती हैं, जू मेजिंग, और वो दोनों ऐसे बात करते हुए शतरंज खेल रहे होते हैं। और तभी वहाँ पर खेलते हुए एल्डर ब्रदर बताते हैं, जब मैं कल्टीवेट कर रहा था तब मॉर्टल मतलब नीचे की दुनिया के लोगों ने मेरी बहुत बड़ी मदद की थी और मैंने उन लोगों से वादा किया था कि मैं उनके किसी एक वंशज को अपने सेक्ट में ज्वाइन कराऊंगा, जिसके लिए मैंने एक शर्त भी रखी थी, अगर मेरे इमॉर्टल सेक्ट को ज्वाइन करना है तो खुद को साबित करना होगा। इसलिए मैंने शर्त में खड़ी ढाल वाले माउंटेन पर चढ़कर मेरी दी हुई स्पेशल धूप बत्ती को जलाना होगा और ये चीज करने से मुझे पता चल जाएगा कि जिसने उस माउंटेन पर चढ़कर धूप बत्ती को जलाया है वो इस लायक है। लेकिन पिछले तीन साल से ऐसा कोई नहीं कर पाया है। जब एल्डर ब्रदर इस चीज के बारे में बात कर रहे होते हैं, दूसरे साइड में हमको वही खड़ी ढलान वाले पहाड़ को दिखाया जाता है। उस पहाड़ के ऊपर बड़ी मुश्किल से एक लड़का ऊपर की तरफ चढ़ रहा होता है और उस पहाड़ पे चढ़ने के बाद में वो अपने पास से वही स्पेशल धूप बत्ती को निकालता है और उसको जलाने के बाद में सुलगाना स्टार्ट कर देता है। जैसे वो धूप बत्ती वहाँ पर जलती है, उसका धुआं वहाँ पे फैलना स्टार्ट हो जाता है और दूसरे साइड में उन एल्डर को दिखाया जाता है जो कि इस चीज को फील करने के बाद में कि किसी ने धूप बत्ती को जला दी है, वो वहाँ पर शतरंज खेलते हुए गुस्सा के कहते हैं, ये सच में बहुत खराब हुआ है। एल्डर की ये बात सुनकर चीफ जूमिंग जियांग कहती हैं, सच तो ये है क्लाउड माउंटेन ने आपको पहले से बहुत ज्यादा दुखी कर दिया है और मैं ये जानने के लिए बहुत ज्यादा बेताब हूँ कि वो पर्सन कौन है और मुझे लगता है कि ये तेरहवीं बार होगा। उस लेडी की बात सुनने के बाद में एल्डर वहाँ पर गुस्साते हुए कहते हैं, आज मुझे देखना होगा, और जाते हुए कहते हैं, मेरे साथ इस तरह से खेलने की हिम्मत किसमें है। एल्डर वहाँ से उठते हुए निकल जाते हैं उस लड़के को देखने के लिए कि वो पर्सन कौन है और हमें पता चलता है जहाँ पर ये एल्डर रहते हैं वो एक इमॉर्टल जगह होती है।
जब वो उस लड़के की तरफ़ जा रहे होते हैं तो हमको उस माउंटेन को दिखाया जाता है और उस माउंटेन का नाम हुड माउंटेन होता है, जहाँ पर वो लड़का उस धूप बत्ती को सुलगाते हुए उस पहाड़ी के टॉप पर खड़ा हो गया होता है, ताकि एल्डर को जल्दी पता चल सके कि धूप बत्ती जल रही है। और वहाँ पर वो घबराते हुए कहता है, मदर, फादर, प्लीज़ मुझे प्रोटेक्ट करिएगा। और जैसे उसने इस चीज़ के बारे में बोला होता है, पूरा का पूरा मौसम वहाँ पे बदल गया होता है। वहाँ पर बिजलियाँ चमकना स्टार्ट हो जाती हैं और तभी अचानक से वहाँ पर बहुत ढेर सारे थंडर गिरने लगते हैं, जिससे बचने के लिए वो जो लड़का होता है इधर उधर भागना स्टार्ट कर देता है ताकि कोई थंडर उसके ऊपर ना गिर जाए। और तभी भागते भागते जब वो बुरी तरह थक जाता है, तभी अचानक से जो उसके हाथ में धूप बत्ती होती है वो उस माउंटेन पे वहाँ पे गाड़ देता है। जैसे उसने वहाँ पे माउंटेन पे गाड़ा होता है उस धूप बत्ती को बहुत ज़्यादा तेज़ी से बहुत ढेर सारे थंडर उस जगह पे आके गिरते हैं। फिर हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। वहाँ का माहौल शांत हो चुका होता है और इस चीज़ को फील करने के बाद में वो लड़का एक पेड़ के पास टिक के बैठा होता है और जब वो वहाँ पर बैठता है तो रात भरी सांस लेते हुए कहता है, उफ, चलो ठीक है, कम से कम मैं बच तो गया। प्लीज़ इमोर्टल, आप जल्दी आ जाइए, पता नहीं मैं कब तक ये सब झेल पाऊँगा। और जैसे उसने इस बारे में बोला होता है तभी अचानक से उस पेड़ के ऊपर एक बहुत बड़ी ठंडर आके गिर जाती है और जैसे ही वो ठंडर गिरती है वो पेड़ वहाँ पर उस लड़के के ऊपर गिर रहा होता है, जिससे बचने के लिए वो अपने सर को प्रोटेक्ट करने लगता है। और इस तरह के थंडर को वहाँ पर दूर खड़े उसके गाँव वाले देख रहे होते हैं। जो उनका मुखिया होता है वो दूर खड़ा हाथ जोड़ते हुए उस लड़के के लिए प्रेयर करते हुए कहता है, प्लीज़ इमोर्टल, इस लड़के को बचा लीजिए। और साथ में जितने भी गाँव वाले होते हैं वो भी वहाँ पर उस लड़के के लिए प्रेयर कर रहे होते हैं, इमोर्टल प्लीज़ इस बच्चे को बचा लीजिए। फिर हमारा सीन शिफ्ट होके हुड माउंटेन पे आ जाता है, जहाँ का मौसम पूरी तरह से बदल चुका होता है और तभी हमको उस जगह को दिखाया जाता है। वो जगह पूरी तरह से तबाह हो चुकी होती है। वहाँ पर उस बिजली के गिरने के कारण सब कुछ तितर बितर हो चुका होता है और वहाँ पर वो लड़का बड़ी मुश्किल से उन थंडर से बच गया होता है और उस पेड़ के तने को हटाता हुआ बाहर निकल के आता है। जब वो बाहर निकल के आता है, ऊपर आकाश में एक लाइटनिंग आने लगती है। दिखाया जाता है वहाँ पर वो मॉर्टल आ गए होते हैं, जिसको देखने के बाद में वो जो लड़का होता है बहुत ज्यादा स्पीड में भागता हुआ सीधे उनके पास चला जाता है और उनके पास जाने के बाद में उनको ग्रीट करते हुए कहता है, अंकल ली, आखिरकार आप आ गए, आपको देखकर मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो रही है और मैं दिल से चाहता हूँ कि मैं भी कल्टीवेट करूँ और इस कारण से मैं आपके सेक्ट को ज्वाइन करना चाहता हूँ कल्टीवेशन करके इमोर्टल बनने के लिए। उसकी ये बात सुनने के बाद में जो अंकल ली होते हैं उसको घूर के देख रहे होते हैं। वो लड़का वहाँ पे रोना स्टार्ट कर देता है और रोते हुए कहता है, अंकल मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मेरे माँ बाप पिछले साल मर गए हैं और मुझे यहाँ पर अच्छे से नहीं रखा जाता है। जो मेरे दूसरे पेरेंट है वो मुझे बहुत तंग करते हैं और मैं इस जगह पर नहीं रहना चाहता, मैं आपके साथ चल के कल्टीवेट करना चाहता हूँ। उसकी इस तरह की बात सुनने के बाद में किसके माँ बाप नहीं है, जो अंकल ली होते हैं वो थोड़ा पिघल जाते हैं। जब वो देखता है कि अंकल ली मुझ पर ध्यान दे रहे हैं, तभी वो घुटनों के बल आगे बढ़ता हुआ अंकल ली के पास पहुँच जाता है और अंकल ली के पास जाके कहता है, अंकल ली, अंकल ली, मैं सच में कल्टीवेट करके इमॉर्टल बनना चाहता हूँ। अंकल ली उसकी बात सुनने के बाद में उस लड़के से कहते हैं, अगर तुमने पक्की तौर पर डिसाइड कर लिया है तो ठीक है, मैं तुमको इमॉर्टल सेक्ट लेके चलता हूँ। उनकी ये बात सुनने के बाद में वो जो लड़का होता है शॉक्ड हो जाता है और तभी कहता है, क्या इतनी जल्दी मान गए और ये तुरंत तैयार भी हो गए?
हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Light eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.